फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं एस्ट्रो स्पेशल सीरीज़ और आज स्पेशल एस्ट्रो सीरीज़ में बात करेंगे होली का एस्ट्रो कनेक्शन, खास एपिसोड। और इस एपिसोड में हम बात करेंगे साल 2022 की होली कैसे रहेगी, होली पर क्या है भविष्यवाणी Kamal Nandlal की, देश और दुनिया के लिए होली कैसे रहेगी। इसके बाद आपको बताएंगे बहुत शॉर्ट में होली का शुभ मुहूर्त क्या है और होली की आग से कैसे भविष्यवाणी की जाती है, आपको ये भी बताएंगे। पूरा एस्ट्रोलॉजिकल कनेक्शन बताएंगे होली का। आइए इस बारे में बात करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता दूं, साल 2022 की होली जो है ना, बहुत शुभ तो नहीं रहने जा रही है। हालांकि मैं ये ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि हम सभी के जीवन में खुशियों के रंग घुलें, लेकिन ये होली जो है वो बहुत शुभ नहीं रहने जा रही है। गुरुवार 17 मार्च होलिका दहन वाला जो दिन है, चतुर्दशी तिथि दोपहर को 1:29 तक रहेगी। उसके बाद में पूर्णिमा लग जाएगी जो शुक्रवार 18 तारीख तक दोपहर को 12:47 तक रहेगी। चंद्रमा सिंह राशि और पूर्व फागुनी नक्षत्र में रहेंगे रात को बारह बजकर चौंतीस मिनट से, और उसके बाद में उत्तरा फागुनी नक्षत्र में रहेंगे। होलिकाष्टक रहेगा। सूर्योदय से लेकर रात को एक बजकर नौ मिनट तक शूल योग रहेगा। शूल का मतलब होता है चुभने वाला। और अनादि योग जो रहेगा वो रहेगा गद। ये दोनों योग अशुभ कहलाते हैं। सूर्योदय से लेके रात को बारह बजकर चौंतीस मिनट तक भद्रा रहेगी, क्षमा कीजिएगा, अनादि योग रहेगा और भद्रा रहेगी दोपहर को एक बजकर उनतीस मिनट से लेकर रात को एक बजकर बारह मिनट तक। कायदा ये कहता है कि भद्रा में होली का दहन मना किया गया है, अन्यथा उसके फल बहुत बुरे होते हैं। लेकिन जो गृहस्थ हैं, जो बिना मंत्र वगैरह के पूजा करते हैं और होली जलाते हैं और जो बहुत ही ज़्यादा तांत्रिक तरीका नहीं अपनाते हैं, तो उनके लिए ठीक ठाक सा शुभ मुहूर्त रहेगा। भद्रा की पुच्छ में, भद्रा की पूंछ में होलिका दहन किया जा सकता है। और ये जो रहेगा वो रहेगा रात को नौ बजकर छः मिनट से लेकर रात को दस बजकर सोलह मिनट तक, एक घंटा दस, एक घंटा लगभग दस मिनट का ये पीरियड है। ये भद्रा की पुच्छ है और इस समय पर अग्नि पंचक है, इस बात का ध्यान रखा जाए। और इस दिन जो अग्नि का वास है वो आकाश में रहेगा, तो वो बहुत शुभ नहीं कहलाएगा। लेकिन एक खास मुहूर्त भी है और ये जो मुहूर्त है लगभग रात को दो बजे से लेकर अगले दिन सुबह सूर्योदय तक है। ये मुहूर्त फिर भी ठीक है। इस समय पर विशेष मातंग योग रहेगा, शूल योग खत्म हो जाएगा, गद योग भी खत्म हो जाएगा।
तो ये मुहूर्त अच्छा रहेगा जो रात को दो बजे के बाद से शुरू होगा और सूर्योदय तक रहेगा। इस समय पर होली जलाना शुभ रहेगा। अब ये होली पर भविष्यफल क्या है ये भी आपको बताते हैं। देखिए, होलिका दहन के दौरान देश और दुनिया के लिए तीन मामलों में भविष्यवाणियां की जाती है। आज मैं तीनों की ही भविष्यवाणी करूंगा। पहला, राजनीतिक, देशों में क्या उथल पुथल रहेगी, देश की, स्टेट की क्या स्थिति रहेगी। दूसरी गणना फसल और आर्थिक स्थिति की, और तीसरी गणना जो होती है प्राकृतिक आपदाओं की। ये भविष्यवाणी किस दिशा में धुआं जा रहा है होली जलने का, किस दिशा में अग्नि की लपटें जा रही हैं, उस पर की जाएगी। आइए इस पर बात करेंगे। देखिए, कुछ कंडीशंस है, पांच कंडीशंस है जिसमें ये रहती है। पहली कंडीशन है, अगर अग्नि, है ना, अगर पूर्व दिशा की ओर जाए, यानी कि पश्चिम दिशा से हवा चले तो अग्नि पूर्व दिशा में जाए और धुआं पूर्व दिशा में जाए, तो ऐसे में राष्ट्रीय राजनीति में भारी उथल-पुथल होती है। दलहनी फसलों में हालांकि लाभ होता है, पूर्व दिशा से कोई प्राकृतिक आपदा न होने की बात मानी जाती है। दूसरी बात, पश्चिम दिशा, अगर इस दिशा से हवा चले, ठीक है, और पश्चिम पूर्व से हवा चले और पश्चिम दिशा की तरफ अग्नि और धुआं जाए तो क्या होता है, देश में जल संबंधी आपदा होती के योग होते हैं, देश में खुशहाली रहती है, राजा, राज्य और मंत्री संबंधी जनहानि नहीं होती है। तीसरी स्थिति, अगर उत्तर की तरफ धुआं जाए, हाँ, और अग्नि भी उत्तर की तरफ जाए तो क्या होता है, प्रदेश की राजनीति में सरकार को कोई भी नुकसान नहीं होता, राजा यानी कि मुख्यमंत्री के बदलाव की संभावना नहीं होती, तिलहन संबंधी फसलें जो होती हैं वो अच्छी होती हैं। तीसरी चीज़, अगर अग्नि और धुआं दक्षिण दिशा की तरफ जा रहा है तो ऐसे में क्या होता है, प्रदेश पर बुरा असर पड़ता है, राजनीतिक उथल-पुथल रहती है, राजा को कष्ट होता है, प्राकृतिक आपदा और फसलों को नुकसान की स्थिति रहती है। चौथी, देखिए चौथी स्थिति है कि हवा ना चले उस समय पे और धुआं और लपटें ऊपर की ओर जाएं, लेकिन ऊपर की ओर जाकर फैल जाएं, डिस्पर्स हो जाएं, तो ऐसे में समुद्री तूफान और भूकंप का संकट माना जाता है। और अगर धुआं ऊपर जा रहा है, फैल नहीं रहा है, तो सर्वत्र शांति, सुख और खुशहाली रहती है। अब देखिए क्या होता है, ये सब कुछ डिपेंड करता है वायु वेग और वायु दिशा पर, हवा किस तरफ बह रही है। साल 2022 में नई दिल्ली के रेखांश और अक्षांश की अगर हम बात करें तो हवा का रुख जो है वो तय करेगा कि होली की अग्नि और धुआं किस तरफ जाएगा। क्योंकि अगर पश्चिम से होली चली, पश्चिम से हवा चली तो उत्तर की तरफ अग्नि और धुआं जाएगा, हवा यूं क्रॉस करेगी, ठीक है। तो होली की अग्नि और धुआं किस तरफ जाएगा ये निर्भर करेगा। तो गुरुवार 17 मार्च 2022 की रात को 9 बजे से लेकर रात को 12 बजे की जो स्थिति है उसमें हवा का जो रुख है वो 70% उत्तर से दक्षिण की तरफ बहेगा और 30% पश्चिम से पूर्व की तरफ बहेगा। तो यानी कि दक्षिण और पूर्व की तरफ अग्नेय कोण में धुआं जा रहा है, लेकिन ज़्यादातर धुआं जो है वो दक्षिण में जा रहा है, ठीक है।
शुक्रवार 18 मार्च, क्योंकि कुछ लोग जो है वो रात को 12 बजे के बाद में भी होली जलाएंगे, तो शुक्रवार 18 मार्च की रात को 12 बजे से सूर्योदय तक की जो स्थिति, हवा का रुख जो है वो 70% दक्षिण और उत्तर से दक्षिण और 30% पश्चिम से पूर्व की तरफ जाएगा। सेम स्थिति आ रही है, दक्षिण पूर्व की स्थिति रहेगी। ऐसे में Kamal Nandlal की भविष्यवाणी क्या कहता है, निष्कर्ष क्या कहता है? देखिए, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भारी उथल-पुथल रहेगी। राजा को कष्ट होगा। भारत के जितने भी मुख्यमंत्री हैं, प्रधानमंत्री हैं, इन सबको कष्ट होने की संभावना है। प्राकृतिक आपदा और फसलों को नुकसान की स्थिति रहने की संभावना है। तो दोस्तों, हमने जाना है होली का क्या एस्ट्रो कनेक्शन है। मैं ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूं कि साल 2022 की जो होली है, हम सभी के जीवन में सुख, समृद्धि और सौभाग्य लेकर आए। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।